प्राजिसान में बड़ फ्लू का खत्रा बढ़ता ही जा रहा है राज्थानी जैपुर के चुडिया घर में भी इसके फैनले के आशंका बढ़ गई है सुमवार को जैपुर चुडिया घर में चार पक्षि मरे हुए मिलने के बाद हलकम पमच गया चुडिया घर प्रिशासन के मताबिक सुमवार सुमे चुडिया घर में तीन कॉमन डक और एक ब्लैक स्टॉर्क मरा हुआ मिला पक्षियों की मौत कैसे हुई यह पता करने के लिए सैंपल को जांच के लिए भोपाल इस्थित लैप में भीजा गया है वहीं चार पक्षियों की मौत के अलावा तीन जैपूर में पिछले दिने कवों की मौत के बाद रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी बर्ट फ्लू की आशंका को देखते हुई चुडिया घर में सोडियम हाइपो क्लॉराइट का शिर्काव करवाना शुरू कर दिया गया है राजिसान की बात करे तो जैपूर को छोड़ कर शेश्व सभी शहरों में पक्षी मर रही है अब तक सबसे अधिक 508 पक्षी राजधानी जैपूर में ही मरे हैं रित पक्षियों में सबसे ज्यादा कवों की मौत हुई है प्रुदेश के 33 जिलों में से 13 में बर्ट फ्लू की पुष्टी हो चुकी है और इस कबर पर तमाम जानकारी देने के लिए जैपूर से हमारे समवदता भवानी सेंगे समय फोन लाइन पर जोड़ गए हैं भवानी पुरी जानकारी आप से चाहेंगे जैपूर में बर्ट फ्लू का जो खत्रा है वो काफी मन्रा रहा है बताया जा रहा है कि जू में भ खत्रा बढ़ता ही जा रहा है राजानी जैपूर के चुडियागर में भी इसके फैलने की आश्रंका बढ़ गई है सुमवार को जैपूर चुडियागर में चार पक्षी मरे हुए मिलने के बाद हरकंप मच गया चुडियागर प्रिशासन ने अगले आदेश तक टूरिस् है चुडियागर में जो है पक्षी मृत पाए गए हैं इनकी मौत कैसे हुई यह पता करने के लिए सेंपल को जाच के लिए भूपाल इस्थित लैब में भीजा गया है अब भवानी सिंग हमारे समवादता जैपूर से एक बार फिर से फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़े हैं सिधा उनी का रूप कर लेता है भवानी आपसे पूरी जानकारी चाहेंगे जैपूर जू में भी आप रिद्पक्षी मिले है बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूंगा कि बाडफूर राजस्तान में केर की तरह बदफ्रा है और वहीं पूर्फियों की बात करें तो कम से कम राजस्तान के 15 जिलों में बाडफूर फैल गया है और अपने जैपूर में ठीडिया गर में भी बाडफूर की कुष्टी हु बिल्कुल भवारी जानकारी मिल रही है कि जापूर के चुडिया घर को फिलहाल अगले आदेश तक के लिए बंद कर दिया गया है जानकारी आपसे चाहेंगे कि क्या खत्रा और भी ज्यादा बढ़ने की आशंका है अभी चार पक्षी मृत मिले हैं बताया जा रहा है कि कई पक्षी ऐसे हैं जैपूर के चुडिया घर में जो बीमार है बिल्कुल बिल्कुल सरकार ने बिल्कुल वहाँ पर पक्षी बन कर दिया है बिल्कुल वह भी बिमार है और रही दूसरी बाद जो पक्षी बिमार है उसको वर्ण विबाद बिल्कुल ही निजराने में रखा हुआ है बिल्कुल भवानी ये जानकारी आप से चाहेंगे कि राजस्तान के कितने जिलों में बर्ट फ्लू की पुछ्टी हो चुकी है आप तक कितने पक्षियों की मौत हो गई है और इसके लिए क्या कुछ गाइडलाइन जारी की गई है बिल्कुल ही राजस्तान बिल्कुल सर्कार अलर्ड है वन्विबाग अलर्ड है जनली काहुए आने से ही राजस्तान में जालावाट नहां है तो राजस्तान के अलावब दूसरे पदेश में भी इसके लफ्ल की पुछ्टी हो गई हैär ज्कुल भवानी इस बीच में व्यापार कितना प्रभावित हो रहा है बताया जा रहा है कि जो चिकन का व्यापार है अंडों की जो बिक्री है उसमें काफी कमी आ गई है बर्ड फ्लू के इस खबर के बाद बिल्कुल मैं आपको पताना चाहूंगा कि कोरोना से लोग को बिल्कुल जाग्रू की जैसे ही लोगों को पता चला कि राजेसां में बर्ड फ्लूं सोने जो चिकन के चौकिन जो इंडे के चौकिन लोग तो बिल्कुल ही गई है बिल्कुल आखरी सब्वाल है भवानी अन्य राज्यों में यह ना फैले इसके लिए क्या कुछ प्रिकोशन लिए जारहे हैं। आपने जान कारी दी कि पंदरा राजियों में तो बर्ड फ्लू की पुष्टी हो चुकी है जो अन्य जिलों में ये ना फैले तो उसके लिए जिला प्रशासन क्या कुछ एतिहात बरत रहा है जिला प्रशासन तो विल्कुल गाइड लाइन जाले कर रखती है और वन विवाद और जिला प्रशासन को दे रखते हैं और विल्कुल जिला मुच्छालब पर भी कंटोर रूम इस्ताफित कर रखता है और जो बात से मतलब कहने का मतलब के इन पक्षियों के लिए जाजिते बात करे छिरिया दर की बात करे है जो अपने राजसान में दवाई मिलाके उनमें अपने मिलाई गई है जिसने इनको और धादा इनका संक्रमन ना फैले यह राजसान करने यह किया हुआ बिलकुल बहुत बहुत शुक्रिया भवानी तमाम जानकारी आपने हम तक पहुँचाई तो आपको पता दे कि राजसान में लगातार बर्ड फ्लू फैलता हुआ नजर आ रहा है इस पीच जैपुर के चुलिया घर में भी चार पक्षी जो है मृत पाई गई है इसके बाद अब एतिहात पूरी तरह से बढ़ता जा रहा है